जब तक आप अपनी समस्याओं एवं कठिनाइयों की वजह दूसरों को मानते हैं, तब तक अपनी समस्याओं एवं कठिनाइयों को मिटा नहीं सकते।
वाह, बहुत ही सुंदर है, बहुत सुंदर है ना, बहुत अच्छा है, वेरी गुड, एकदम ये एकदम आँख खोल देने वाला ये कॉन्सेप्ट है। चलिए इसको धीरे धीरे बोलिए तो रेशमा, जब तक आप, सब लिखिए, जब तक आप
अपनी समस्याओं एवं कठिनाइयों की वजह
अपनी समस्याओं या कठिनाइयों की वजह
दूसरों को मानते हैं,
की वजह दूसरों को मानते हैं,
तब तक अपनी समस्याओं एवं कठिनाइयों को मिटा नहीं सकते।
तब तक अपनी कट क्या अपनी
समस्याओं एवं कठिनाइयों को
समस्याओं एवं कठिनाइयों को
मिटा नहीं सकते।
मिटा नहीं सकते। बहुत ही सुंदर, नहीं सकते, बहुत अच्छा। चलिए इसका थोड़ा मीनिंग कोशिश करिए।
सर मतलब सबके ऊपर तो समस्याएं एवं कठिनाइयाँ आती ही है, तो अगर मानेंगे कि वो कठिनाइयाँ उसी की वजह से आ रही है, अगर वो वैसे न काम नहीं करता तो वो कठिनाई नहीं आती।
हम्म। हम्म।
तो जब तक हम लोग अब मतलब दूसरों को ये मानते रहेंगे कि उसकी वजह से हो रही है, तो तब तक वो समस्याओं एवं कठिनाइयों को नहीं मिटा सकते हैं।
वेरी गुड, बहुत अच्छा। मतलब सिंपल में कि अपना जिम्मेदारी खुद लेना है, है ना?
Yes sir.
है ना, तो इसको भी लिखिए। उसके बाद अपना जिम्मेदारी खुद लेना है आप, ठीक है, खुद लेना है, ठीक है। मतलब अगर हम कुछ में सही नहीं चल रहे हैं तो दूसरों को गलती ठहराना है कि नहीं ठहराना है, बताइए?
नहीं ठहराना।
नहीं ठहराना है, ठीक है। तो अपना इसीलिए बोला जाता है कि खुद से मेहनत करो, खुद से आगे जाओ, ठीक है। तो वही अच्छा भी लगता है ना, है कि नहीं बताइए, अच्छा लगता है कि नहीं?
Yes sir.
ठीक है, तो दूसरा का कोई गलती नहीं, जो है वो किसके कारण है, मेरे कारण है, तो दूसरा को ब्लेम नहीं करना है, ठीक है। अपना जिम्मेदारी खुद से लेना है, मतलब खुद आगे बढ़ना है, तभी तो हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, थैंक यू रेशमा, बहुत ही सुंदर कोट था, हम लोग को बहुत सीखने को मिला इससे, ठीक है। अब से हम लोग इस पे ज़्यादा ध्यान देंगे कि दूसरे को नहीं ब्लेम करना है, है ना, अपना गलती अपने आप को खुद ही सुधार के रखना है, ठीक है। चलो थैंक यू रेशमा, बहुत अच्छा, वेरी गुड।
चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो आ, हम लोग पहले आपको टैक्स ऑडिट एक बार थोड़ा सा फिर से बता देते हैं। हम चेंजेस कर दिए, आपको भेज भी दिए नोट्स, मिल गया ना सबको नोट्स,
Yes.
Yes sir.
है ना?
Yes. Yes.
हाँ, टैक्स ऑडिट का मेनली, और जो बाकी है मतलब जो फॉर्म भेजे हैं वो बस देखने के लिए भेजे हैं, क्योंकि पढ़ रहे हैं तो बताएंगे नहीं तो लगेगा क्या कि बस थ्योरी पढ़े ना, तो आपको प्रैक्टिकल भी थोड़ा हम करवा देंगे तब ना लगेगा हाँ कि हम देखें, अच्छा ऐसा होता है, ये है, अच्छा ठीक, तो उससे थोड़ा कॉन्फिडेंस लगता है, नहीं तो क्या पता चलेगा, लगेगा कि बस पढ़ लिया निकल गया। ठीक है, तो वो सब भी आपको प्रैक्टिकल भी दिखा देंगे थोड़ा, जिससे आपको पता चले कि अच्छा ये ये होता है। ठीक है, तो हम दिखाएंगे। चलो, तो टैक्स ऑडिट एक बार रिवीजन कर लेते हैं लास्ट क्लास वाला जो हम लोग किए थे। ठीक है, तो हम लोग क्या देखे टैक्स ऑडिट, बताइए किस एक्ट के तहत होता है टैक्स ऑडिट, कौन सा एक्ट है?
Forty four A B.
हाँ very good, section 44 A B, act कौन सा?
Income tax.
हाँ very good, income tax act है, मतलब इनकम टैक्स के कानून के तहत ये होता है। मतलब जैसे उसमें वो कानून लगा तो सेक्शन 44 ए बी लगा जैसे ही, ठीक है, तो वो अट्रैक्ट करने लग गया, तो आपको करवाना है। ठीक है, तो जो इनकम टैक्स के हिसाब से ऑडिट होता है उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, ठीक है, टैक्स ऑडिट। क्लियर हो गया सबको?
Yes.
ठीक है, अकाउंट्स को, ठीक है, किसके द्वारा होता है?
Yes.
सीए। ठीक है, सीए इन प्रैक्टिस जो है वो करेंगे। फिर जो टैक्स ऑडिट एक बार कर लिए, ठीक है, तो टैक्स ऑडिट में क्या देखा जाएगा, वही कि ठीक से टैक्स निकाला हुआ है कि नहीं, मतलब और रिवेन्यू ठीक है कि नहीं, ठीक है, सारा चीज देखा जाएगा कि जो इनकम ये लोग शो कर रहे हैं। ठीक है, और अभी देखते हैं हम लोग क्या है। ठीक है, देखो सिंपल में the audit conducted by the CA of the accounts of the tax payer, मतलब टैक्स पेयर का जो अकाउंट्स को जांचा जाता है किसके द्वारा, सीए के द्वारा। ठीक है, in pursuance of the requirement of section 44 A B, मतलब किसके, किसको बेस में रख के, सेक्शन 44 ए बी, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, यहाँ पे आप 44 ए बी के बाद ये भी लगा, लगा सकते हैं of the income tax law. ठीक है, तब तो होगा ना, तब पता चल जाएगा एकदम क्लियर। ठीक है, इज कॉल्ड टैक्स ऑडिट। ठीक है, तो कुछ कुछ चेंजेस भी करना चाहिए आपको, आप लगा लेना of section 44 A B of the income tax act या इनकम टैक्स लॉ।
Yes.
ठीक है, तो ये कंप्लीट हुआ। तो ऑनलाइन क्लास कर रहे हो तो कुछ तो एक्स्ट्रा करोगे तब ना, जो सिर्फ नोट से पढ़ेंगे और आपका में आंसर होना, अंतर होना चाहिए तो आपका में और क्लियर होगा। और आप क्या करोगे, इसको अलग पैरा में आप लिखना तो ज़्यादा क्लियर लगेगा, अच्छा अलग से है ये। ठीक है, तो ये अलग पैरा मतलब ये ये हो गया, फिर उसके बाद लिखना। ठीक है, एग्जाम में वैसे भी ज़्यादातर कोशिश करना चाहिए हम जितना पॉइंट्स में दे, पैरा पैरा नहीं भरे, जितना पॉइंट्स हो जाए उतना बेटर लगता है, क्योंकि चेक करने में भी सुविधा होता है और आपका आंसर अच्छा भी लगता है। ठीक है, फिर जो टैक्स ऑडिट करते हैं सीए, ठीक है, उनको अपना फाइंडिंग्स ऑब्जर्वेशन, मतलब जो भी वो फाइंड किए हैं वो देना होता है। ठीक है, ऑडिट रिपोर्ट में कौन सा ऑडिट रिपोर्ट होगा, टैक्स ऑडिट रिपोर्ट, है ना। ठीक है, ठीक है, तो उसमें वो बताएँगे। तो जो रिपोर्ट है टैक्स ऑडिट का वो कैसे, कैसे देना है, तो फॉर्म है, तीन फॉर्म है, ठीक है, three C A, three C B, three C D, ठीक है। तो ये पिछले बार का नोट्स में हम इतना एक्सप्लेन करके नहीं दिए थे, इस बार हम एक ही बार में एक्सप्लेन कर दिए ताकि आपको एकदम श्योर रहो फॉर्म थ्री सी ए क्या है। तो ये फॉर्म थ्री सी ए उन प्रोफेशनल या बिजनेस के लिए होता है जिनका मैंडेटरी है audit under any other law, ठीक है, other law, uh, law other than income tax law, मतलब कि इनकम टैक्स में दूसरे लॉ में भी उनका क्या है, ऑडिट जर-, जरूरी है। जैसे कंपनी का जरूरी है कि नहीं बताइए, है कि नहीं जरूरी ऑडिट करवाना? क्लियर हो गया, ठीक है, है ना?
Yes sir.
हाँ, एक मिनट अब रुकिए, है ना, ठीक है। तो हम लोग ये देखिए, ये रिजल्ट हम लोग सर्च किए जिससे हम लोग श्योर हुए कि, अ, किसमें, मतलब जो कंपनी है उसको तो मैंडेटरी होता है टैक्स ऑडिट, अ, मतलब ऑडिट करवाना अपना, ठीक है, कंपनीज एक्ट के साथ उसको ऑडिट तो कराना ही है, ठीक है, तो कंपनी उसके लिए तो, अ, ज़रूरी है ऑडिट कराना, ठीक है। हाँ देखिए, तो फॉर्म थ्री सी ए लिखा हुआ है ना, in respect of a tax payer carrying on a business, ये तो पहले बता दिया। फिर instance company is required to get its account audited compulsory under, तो ये क्या करेगा कंपनी, कौन सा फॉर्म जमा करेगा, थ्री सी ए की three C B?
Three C A.
Clear हो गया सबको, क्लियर है बोलिए,
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है।
Yes sir.
जिसका भी ऑडिट कंपलसरी है वो थ्री सी ए करेंगे, ठीक है, ठीक है। और ये थ्री सी बी किसके लिए है, जिसका और कहीं ऑडिट कंपलसरी नहीं है, ठीक है, और कहीं ऑडिट जिसका कंपलसरी नहीं है, तो उनके लिए क्या है, वो कौन सा फॉर्म जमा करेंगे, फॉर्म थ्री सी बी। क्लियर हो गया,
Yes sir.
ठीक है। और थ्री सी डी तो क्या है, इसमें तो अलग-अलग इंफॉर्मेशन रहता है किसके बारे में, ठीक है, जो ऑडिट हम किए ना उसके बारे में रहता है, ठीक है। तो थ्री सी डी तो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए आप यहाँ पे देखो लिखा है क्या, फॉर्म नंबर या तो थ्री सी ए या थ्री सी बी और एंड है, मतलब ये फॉर्म तो जाएगा ही सबके साथ। क्लियर हो गया सबको, क्लियर है?
Yes sir.
चलिए तो अभी एक बार हम आपको फॉर्म भी दिखाएँगे, कल आपको फॉर्म भी हम भेज दिए थे, मिला ना व्हाट्सएप में सबको तीनों फॉर्म,
Yes sir. Yes sir.
ठीक है। तो वो लर्न करना नहीं है, वो, वो बस देखना है वो, ठीक है, कि लगे हाँ प्रैक्टिकल ऐसा, हम अभी समझाएँगे भी आपको, ठीक है।
Yes sir.
तो एज पर सेक्शन 44 ए भी क्या बोलता है, जो हम लोग लास्ट क्लास में भी देखे, क्या बोलता है कि अगर एक करोड़ से ज्यादा, ठीक है, in for the year exceeds और लिखा हुआ, ये काटना होगा, है ना, एक्सीड्स रुपीज वन करोड़ होगा, ठीक है, एक्सीड्स, इसको, इसको कटवा, काटने बोले थे आपको, ठीक है, इसको हटा देना है। तो कोई पर्सन अगर बिजनेस कैरी करते हैं और उनका total turnover sales gross receipts, ठीक है, इस ईयर के लिए एक करोड़ अगर पार हो जाता है तो उनको टैक्स ऑडिट कराना पड़ेगा कि नहीं?
Yes.
बोलिए, करवाना पड़ेगा कि नहीं?
करवाना पड़ेगा सर।
करवाना पड़ेगा।
करवाना।
लेकिन जैसा हम लोग देखे थे कि किस केस में नहीं करवाना पड़ेगा, अगर वो कौन सा स्कीम का फायदा उठा लेता है, प्रिजम्पटिव टैक्सेशन स्कीम। ठीक है, क्लियर है ये?
Yes sir.
क्योंकि ये स्कीम क्या देता है, ये स्कीम देता है छूट, बोलता है कि अगर आप ये वाला स्कीम ले लिए ना तो आपको टैक्स ऑडिट कराने का जरूरत नहीं है।
Yes sir.
ठीक है, तो ये स्कीम अगर आप ले लिए तो कौन सा स्कीम, तो होता है सेक्शन 44 एडी वाला। बिजनेस के लिए सेक्शन 44 एडी होता है और प्रोफेशन के लिए क्या देखे थे, सेक्शन 44 एडी, क्या लग जाता है आगे,
A D A.
A, very good, 44 AD A लग जाता है। ठीक है, उसके उसी तरह गाड़ी वाला है आपका, ट्रक व्रक चलता है तो 10 तक, 10 व्हीकल तक ये छूट है कितना, 44 ए ई वाला में। ठीक है, क्लियर हो गया ये भी। ठीक है, और उसी तरह कोई और बिजनेस है 44 बी बी, 44 ट्रिपल बी, तो ये एक दो आपको होमवर्क हम देंगे कि इसको आप सर्च करोगे, ठीक है, और इसका सेक्शन 44 ए है तो ब्रैकेट में आप लिख दोगे, तुरंत मिल जाएगा।
Yes sir.
देखो कुछ नहीं करना होता, देखो यहाँ पे हम लिखेंगे, या आप, आप आपके पास तो इनकम टैक्स बुक होगा ही, उसको भी उठा के आप लिख सकते हो। देखो सेक्शन 44 बी, बी बी क्या है इनकम टैक्स एक्ट का, ठीक है, तो देखो खुद आ जाएगा। जैसे क्या है, special provision for computation of taxable income of a non resident assessee engaged in the business of providing इतना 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 है। ठीक है, इसको शॉर्ट में आप नॉन थोड़ा एटसेट्रा करके लिख देना, इन इतना विथ इतना सप्लाइंग और हायर, या एटसेट्रा नहीं, पूरा लर्निंग कर लेना, ज़्यादा अच्छा लगेगा आंसर। ठीक है, शॉर्ट में, तो इसको आप ब्रैकेट में लिख लोगे। ठीक है, क्लियर हो गया, ये बिजनेस का नाम बता रहा है आपको, है ना, क्लियर हो गया। जैसे 44 ए ई क्या है, देखो एनी बिजनेस, ब्रैकेट में क्या लिखोगे, any business except the business, sorry ये तो वही बिजनेस है, बिजनेस ऑफ प्लाइंग हायरिंग और लीजिंग। ठीक है, देखो जैसे 44 ई लिखे, ए ई, ठीक है, 44 ए ई, ठीक है, ये क्या है, small business engaged in the business of plying hiring और लीजिंग not more than 10, ठीक है, गुड्स कैरेज व्हीकल, बस यहाँ तक, इसको आप ब्रैकेट में लिख दोगे। क्लियर हो गया सबको?
Yes sir.
ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक, तो वही कोई भी बिजनेस का आप छोड़ोगे, 44 बी बी हो गया, 44 ट्रिपल बी भी देखो, चलो 44 ट्रिपल बी भी दिखा देते हैं लोग, 44 ट्रिपल बी, ठीक है, ठीक है, income of foreign companies who are engaged in the business of ये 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 जितना तक है लास्ट तक वहां तक कर लेना।
Yes sir.
ठीक है, अच्छा सर इतना लंबा है नहीं लर्न करेंगे तो मत लर्न करो, कोई दिक्कत नहीं है, ये आपका इनकम टैक्स का एग्जाम थोड़ी हो रहा है, आप बस सेक्शन भी लिख सकते हो। क्लियर हो गया आपको?
Yes sir.
ठीक है, पर लिख दोगे तो क्या होगा, आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो नोट्स में कम से कम पढ़ने के लिए रख दो, भले ही एग्जाम के लिए आप नहीं करो तो कोई बात नहीं, लेकिन नोट्स में अपना देखो मेन चीज़ है जानना कि हम जाने कि नहीं वो चीज़ को। मार्क्स तो डिपेंड करता है उस दिन हमको याद था कि नहीं, या और भी फैक्टर पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, पहले जानना ज़रूरी है, तो एक बार जानने के लिए सब जगह लिखना चाहिए, ठीक है। तो ये बिजनेस का हो गया कौन सा, 44 एडी, प्रोफेशन का क्या हो गया 44 एडीए, है ना, क्लियर है, है ना, 44।
Yes sir.
और 44 प्रोफेशन के लिए कितना लिमिट है, 50 लाख, क्लियर हो गया, ठीक है। और बिजनेस के लिए क्या लिमिट है, 1 करोड़। अगर 1 करोड़ पार हो गया है तो आपको क्या कराना होगा, टैक्स ऑडिट कराना होगा। लेकिन अगर प्रिजम्पटिव टैक्सेशन, जो कि पिछले क्लास में आपको ग्राफ बना के भी समझाए थे, अगर इसका हम फायदा ले लेते हैं, ठीक है, रुकिए हम फिर से बता देते हैं आपको, ठीक है। स्क्रीन दिख रहा है ना आप लोग सबको,
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। तो ये क्या है, 44 ए बी में आपको क्या कराना होता है, टैक्स ऑडिट, ठीक है। कब करवाना होता है बताइए, जब टर्नओवर या ग्रॉस रिसीट्स कितना पार हो जाए, 1 करोड़ से ज्यादा, क्लियर है, है ना, बोलिए।
Yes sir.
ये किसके लिए है, बिजनेस के लिए है। बिजनेस के लिए क्या सेक्शन कौन सा है बताइए, 44 कौन सा,
A B A.
A B.
A B A, कहाँ तुम चले गए, 44
Forty four A D.
A B A.
A D, Very good, A D है, ठीक है। तो ये अगर पार हो जाए, और प्रोफेशन के लिए क्या है,
Forty four A D A.
Very good, 44 A D A. इसी तरह अगर आपका ट्रक वाला है, ठीक है, मतलब बिजनेस है, प्लाइंग, हायरिंग, लीजिंग वाला, ठीक है, ठीक है, गुड्स कैरेज 10 व्हीकल्स तक, ठीक है, गुड्स कैरेज व्हीकल, ठीक है, अगर ये है तो इसका सेक्शन कौन सा है, 44 ए ई, ठीक है। इसी तरह एक सेक्शन है 44 बी बी, फिर है बी बी बी, ठीक है। तो अलग-अलग सेक्शंस होता है। क्लियर हो गया, इतना क्लियर हो गया कि आपको, ठीक है, ये सब, ये तो प्रिजम्पटिव टैक्सेशन का हो गया, ठीक है, प्रिजम्पटिव टैक्सेशन का ये बोल रहे हैं, है ना। ये वाला देखो, ये क्या हो गया, ये तो बोलता है टैक्स ऑडिट कराना है, कब करवाना है, जब टर्नओवर कितना पार हो जाए आपका, 1 करोड़ से ज्यादा। क्लियर है, है ना, क्लियर है यहां तक आपको, 1 करोड़ से ज्यादा तक, है ना।
Yes sir.
अब, अब इसमें क्या बोलते हैं कि अगर आप प्रिजम्पटिव टैक्सेशन का फायदा ले लेते हो, ठीक है, प्रिजम्पटिव टैक्सेशन स्कीम का फायदा लेते हो, तो ये क्या होता है कि अगर आपका ठीक है, ठीक है, ये तो बिजनेस का हो गया, टर्नओवर अगर इतना पार कर जाएगा तो आपको करवाना होगा।
Yes sir.
और प्रोफेशन के केस में क्या है कि 50 लाख अगर पार कर जाएगा, 50 लाख, तो आपको क्या करवाना होगा, टैक्स ऑडिट कराना होगा। ये इतना तक क्लियर है ना सबको, बिजनेस और प्रोफेशन का दोनों क्लियर हो गया? क्लियर है? बोलिए। बिजनेस में 1 करोड़ पार हो जाएगा तो ऑडिट करवाना होगा, टैक्स ऑडिट, और प्रोफेशन में 50 लाख पार हो जाएगा तो टैक्स ऑडिट कराना होगा।
Yes sir.
अब फिर आया ये सेक्शन प्रिजम्पटिव टैक्सेशन, तो ये बचाने वाला सेक्शन है, ये क्या फायदा दिलवाएगा, ठीक है। तो ये फायदा किसको दिलवाएगा, तो बोलते हैं कि एक सेक्शन है 44 AD, ठीक है, 44 AD ये किसके लिए बोलते हैं, ये बिजनेस के लिए है, ठीक है। तो बिजनेस वालों को फायदा दिलाएगा, फायदा दिलाएगा किससे, कि टैक्स ऑडिट करवाना पड़ेगा कि नहीं आपको, बोलिए, नहीं करवाना पड़ेगा, वही ना फायदा हुआ है कि नहीं, बोलिए,
Yes sir.
है ना। तो सब बोलो, आप लोग फिर चुप हो जाते हो। समझ में आ रहा है सबको?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो ये सेक्शन आता है 44 AD किसके लिए, बिजनेस के लिए।
Yes.
ये क्या बोलते हैं कि अगर आपका ना, बोलते हैं ये छूट दिलवाने का कोशिश करता है, ये बोलता है कि अगर आपका टर्नओवर या ग्रॉस रिसीट्स 2 करोड़ तक है ना, बोलता है क्या, 2 करोड़ तक है, ठीक है, 2 करोड़ से कम है, कम है ना, क्या है, 2 करोड़ से कम, does not exceeds rupees 2 crore, है ना, does not exceeds rupees 2 crore है, ठीक है, तो मतलब 2 करोड़ से कम, यही हुआ ना, या 2 करोड़, क्लियर है सबको, है ना।
Yes sir.
तो less than equal to 2 crore तक हो गया। इक्वेशन क्लियर समझ में आता है ना आप लोग को, लेस देन मतलब या तो 2 करोड़ और या इक्वल टू या 2 करोड़ तक, ठीक है। तो अगर इतना तक है तो आप क्या फायदा ले सकते हो, इस सेक्शन का फायदा आप ले सकते हो। तो इस सेक्शन में क्या बोलते हैं कि आपको अपना कितना इनकम दिखा देना है, 8% और 6% वाला बताए थे ना, 8% अपना इनकम आप दिखा दो कम से कम, या 6% अगर क्या है डिजिटल ट्रांजैक्शंस है ना, बैंक के में सीधे जमा हो रहा है तो, ठीक है। ये वाला भी, अ, किए थे क्या, हम्म, ये आपको हम दिखाए थे ना, सर्च करके दिखाए थे ना,
Yes sir.
है ना, ठीक है। तो एक छोटा सा नोट आप भी रख लोगे, किस पे, सेक्शन 44 AD पे छोटा सा नोट रख लोगे, ठीक है। देखो हम सर्च करके दिखा देते हैं आपको, यहाँ पे आ गया, ठीक है। देखो बस छोटा सा नोट काफी है, ठीक है। Section 44 AD presumptive taxation, income will be calculated on the basis of 8% of the turnover, ठीक है। अगर in case of और six percent in case of digital, ठीक है, टैक्स पेयर को has a relief for not maintaining the books of account, ठीक है। तो फायदा और क्या मिलता है, बुक्स अकाउंट, बुक्स बनाने का आपको जरूरत नहीं है, मतलब पूरा मेंटेन करने का जरूरत नहीं है, ठीक है। क्लियर हो गया आपको? ऐसे करके आप लिख के खुद से करोगे, कुछ कुछ खुद से आपको देंगे तब ना सीखोगे, हम ही सब दे देंगे तो नहीं सीख पाओगे, ठीक है। इसका शॉर्ट नोट लिख लो होमवर्क में, सेक्शन 44 एडी का और सेक्शन 44 एडीए का, ठीक है, लिख लिए,
यस।
Yes sir.
ठीक है। चलो चलो ये हो गया, ठीक है। तो इसका फायदा अगर आप ले लेते हो तो आपको टैक्स ऑडिट का जरूरत नहीं है, मतलब आपको कितना दिखाना होगा, कम से कम 8% अपना टर्नओवर का, मतलब मान लेते हैं 1.5 करोड़ रुपया है, ठीक है, 1.5 करोड़ रुपया है, तो हमको कितना दिखाना होगा, मान लेते हैं कैश ही में है सारा, या बैंक, मतलब बैंक में नहीं है, सिर्फ क्या हो गया कि कैश ट्रांजैक्शन से है, तो हमको 8% दिखाना होगा। क्लियर है, है ना? अपना 8% क्या दिखाना होगा, बिजनेस इनकम। क्लियर है सबको?
Yes sir.
बिजनेस से प्रॉफिट, प्रॉफिट हो गया, ये मान के चलना होगा।
Yes sir.
और 6% मान लेते हैं इसमें, मान लेते हैं इस बार हमको हुआ है 90 लाख का और पूरा बैंक से पैसा मिला है, तो कितना लेंगे उसका, छह ही परसेंट हम इनकम दिखा सकते हैं। क्लियर हो गया? ठीक है, तो टैक्स ऑडिट कराने का जरूरत है कि नहीं, है कि नहीं?
नहीं है।
है।
नहीं है, नहीं है, नहीं है, यही तो फायदा है, ठीक है। देखो जैसे करोड़ पार हुआ तब तो करवाना ही होगा, लेकिन फायदा किसको है, 2 करोड़ तक है तो फायदा ले लो, इतना कम से कम आपको दिखाना पड़ेगा अपना इनकम।
Yes.
क्लियर हो गया? बोलिए, क्लियर है?
Yes sir.
ठीक है, अब एक इंपॉर्टेंट चेंज आया जो कि हाँ इस बार हम इंक्लूड कर दिए नोट्स में।
Yes.
क्या चेंज आया कि पहले ना 1 करोड़ का ये लिमिट था, ठीक है, ये 44 एडी वाला कितना था, 1 करोड़ का लिमिट, ठीक है, सॉरी ये 1 crore threshold limit for carrying on a business increase from 1 crore to rupees 10 crore. अगर कैश रिसीट और पेमेंट जो हुआ है उस साल नहीं एक्सीड करता है, ठीक है, 5% ऑफ टोटल रिसीट और पेमेंट, ठीक है, एज द केस में भी, ठीक है, 95% बिजनेस ट्रांजैक्शंस हो सकता है बैंकिंग चैनल, मतलब अगर है बैंकिंग चैनल से, मतलब बैंक से है, ठीक है।
यहाँ पे किसको बोल रहे हैं, ठीक है, एक मिनट स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो अब इस लिमिट को जो ये एक करोड़ था उसको कितना बढ़ा के कर दिया गया है, दस करोड़। लेकिन किसके लिए बढ़ा के किया गया, ध्यान से देखना है यहाँ पे, ये किसके लिए दस करोड़ कर दिया गया है, उनके लिए जो कि अपना पेमेंट और रिसीट 95% कम से कम किसके द्वारा करते हैं, किसके द्वारा,
Digital transaction.
Very good, digital transaction के द्वारा। ठीक है, मतलब क्या है, बैंकिंग चैनल के द्वारा, मतलब डायरेक्ट पैसा कहाँ आता जाता है, कहाँ से आता जा रहा है, आता है बैंक से।
Bank.
तो बताइए आजकल ऑनलाइन पेमेंट ये सब होता है कि नहीं, आप लोग भी करते होगे, रिचार्ज भी करते होगे, या किसी को बैंक अकाउंट में भेजना है भेजते हो, भेजते हो ना?
Yes sir.
ठीक है, तो वो क्या हो
Yes sir.
Yes sir.
गया, ये बैंकिंग क्या बैंकिंग का चैनल यूज किए कि नहीं आप, है ना? क्लियर है सबको?
Yes sir.
ठीक है, तो, तो सिर्फ इनके लिए बढ़ाया गया है जो कम से कम 95% अपना बैंक ट्रांजैक्शंस को बैंक के थ्रू रखते हैं, उन्हीं बिजनेस के लिए एक करोड़ की जगह क्या एप्लीकेबल हो जाएगा, दस करोड़।
Yes sir.
तो ये और फायदा का बात कर दिया कि नहीं, फायदा हुआ कि नहीं बताइए?
हुआ सर।
टैक्स ऑडिट नहीं कराना पड़ेगा आपको। मतलब ऐसा क्यों किया, लेकिन क्यों किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, सब चीज तो बैंक से कर रहे हैं, तो मतलब छुपाने का चांसेस कम है कि ज्यादा है?
कम है सर।
कम है। बैंक में गया तो सब पता चल ही जाएगा ना, पता चलेगा कि नहीं बताइए,
चलेगा।
किससे आया किससे गया सब पता चलेगा। कैश में प, नहीं पता चलता है, है ना। जैसे कोई आपको कोई सौ रुपया दिया, सरकार को कहाँ से पता चलेगा कि सौ रुपया आपको कैश में दिया है, नहीं पता चलेगा। ज्यादा चांसेस है नहीं पता चलेगा, ज्यादा चांसेस यही है, ठीक है, कि नहीं पता चले। या आप जो दुकान में सौ रुपया दे के आते हो, कुछ खरीद के आते हो, तो आपका नाम लिखता है आज हमको मान लो फरहत से सौ रुपया मिला, उससे वो बिस्किट खरीदी, ये फिर चीनी खरीदी या चावल खरीदी, ऐसा तो नहीं होता है, होता है क्या?
No sir.
तो वो ट्रांजैक्शन छुपा रह जाता है कि नहीं एक तरह से, नाम तो पता नहीं रहता किससे मिला। क्लियर है सबको?
Yes sir.
Yes.
लेकिन फरहत अगर बैंक से पेमेंट कर देगी, आजकल तो बैंकिंग पेमेंट सब होने लग गया है, तुरंत स्कैन की और पेमेंट कर दी, तो अब पता चलेगा कि नहीं सबको, सरकार को चलेगा कि नहीं?
चलेगा।
हाँ, क्लियर हो गया सबको।
चलेगा।
इसीलिए इस लिमिट को 10 करोड़ कर दिया गया कि लोग क्या करें, ज्यादातर ना बैंक से ट्रांजैक्शन करें, ताकि क्या होता है कि सब चीज क्लियर रहता है बैंक से, ठीक है, कोई छुपाने का भी चांस नहीं सर, और सबको सहूलियत भी रहता है, सब हमेशा के लिए पता रहेगा कि किससे मिला, किससे किसको दिए हम पैसा।
Yes sir.
क्लियर हो गया ये आपको? सेक्शन 44 ए बी क्या बोल, बोला जा रहा है कि बिजनेस को 1 करोड़ से पार हुआ टैक्स ऑडिट कराइए, लेकिन अगर आपका 2 करोड़ तक है तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है, अगर आप 44 एडी का सहारा ले लेते हैं। और ये 1 करोड़ का लिमिट क्या बन जाएगा, 10 करोड़ का लिमिट बन जाएगा, अगर क्या है आपका 95% ट्रांजैक्शन किसके द्वारा होता है, बैंक। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया?
Yes sir.
बैंक के द्वारा मतलब या तो चेक से हो रहा है या ऑनलाइन, ऑनलाइन हो रहा है, तो उससे भी पता चल जाता है। चलो ये हो गया। और प्रोफेशन के केस में 1 करोड़ नहीं है, प्रोफेशन के केस में 50 लाख जैसे पार हुआ तो आपको क्या करवाना होगा अब अपना, क्या करवाना होगा बताइए, कौन सा ऑडिट?
Tax audit.
हाँ ठीक है, समझ गए। चलिए, और अगर आप क्या करते हो कि अगर आप अपना सेक्शन 44 एडी का फायदा लेते हो, मतलब आप प्रिजम्पटिव टैक्सेशन स्कीम का अगर फायदा लेते हो एक साल में, और फिर अगले 5 साल में आप किसी भी साल, ठीक है, आप क्या करते हो, अपना प्रॉफिट कम दिखा देते हो, मतलब कि 44 एडी जितना बोलता है वही 8% 6% वाला, उससे अगर कम दिखा देते हो आप, तो क्या करवाना होगा, अब आपको क्या हो जाएगा, अब आप आगे के 5 साल तक ये ऑप्शन नहीं ले सकते हो। क्लियर हो गया सबको?
Yes sir.
ठीक है, चलिए, तो, तो वो भी क्लियर हो गया है ना। तो यहाँ पे हम लोग प्रिजम्पटिव वाला कर रहे थे, तो एक बार इसको फिर से बता देते हैं। तो टर्नओवर या ग्रॉस रिसीट अगर 2 करोड़ से नीचे है और, अ, तो प्रिजम्पटिव वाला हो गया, प्रिजम्पटिव वाला स्कीम ले लिया तो टैक्स ऑडिट का जरूरत नहीं है। प्रोफेशन के केस में कितना तक, 50 लाख तक है ना, तब आप ले सकते हो प्रिजम्पटिव टैक्सेशन। ठीक है, ठीक है, और बाकी का भी अलग-अलग अपना रहता है तो उसको हम लोग देख लिए। ठीक है, चलो ये हो गया। और अगर हम एक साल में प्रिजम्पटिव टैक्सेशन लेते हैं, ठीक है, और अगले के पाँच सा-, अगले 5 साल में किसी भी साल तोड़ देते हैं, मतलब नहीं लेते हैं फिर प्रिजम्पटिव, मतलब हम कम दिखा देते हैं अपना इनकम, तो क्या बोला जाता है कि अगले 5 साल तक फिर आप इसका 44 वाला प्रिजम्पटिव टैक्सेशन का फायदा जो भी है, 44 एडी या जो भी, ठीक है, उसका फायदा आप नहीं ले सकते हो। ठीक है, ठीक है, मतलब क्या बोला जा रहा है, देखो प्रिजम्पटिव टैक्सेशन का अगर हम फायदा ले लिए पीटीएस का, प्रिजम्पटिव टैक्सेशन स्कीम का, ठीक है, मान लो हम एक साल ले लिए, मान लो हम 2021 में ले लिए हैं, ठीक है, और अगले साल, अगले 5 साल तक, ठीक है, अगर हम दिखा देते हैं कम प्रॉफिट 44 एडी, इसमें तो 44 एडी के हिसाब से हम चला दिए, लेकिन किसी भी साल इन पाँचों साल में से, आगे के 5 सालों में से, ठीक है, यहाँ 6 कर दिए, किसी भी में अगर हम मान लो 2000 यहाँ क्या आ गया, 22 23 आ गया, 23 में हम बोलते हैं नहीं हम नहीं लेंगे अब इसका फायदा, या प्रिजम्पटिव टैक्सेशन से इससे कम हम इनकम शो कर दिए, ठीक है, तो इन, इनकम हम शो कम कर दिए तो मतलब उस ईयर हम टैक्स ऑडिट हमको तो करवाना ही होगा। और क्या हो गया, अब अगले 5 साल तक हम इसका ये 44 एडी वाला फायदा नहीं ले सकते हैं। क्लियर हो गया सबको?
Yes sir.
ठीक है, चलिए ठीक है, तो ये है। और अगर प्रिजम्पटिव टैक्सेशन से कोई बाहर चला जाता है, ठीक है, वही तो फिर वो वापस नहीं आ सकता है अगले पाँच सालों के लिए, ठीक है, तो वो लिखा हुआ है। ठीक है, तो ये कोई भी एसएससी के लिए है, ठीक है, forty four A D, forty four A D A, ठीक है, यहाँ पे भी, ठीक है, ठीक है। तो अगर कम, जैसे आपको प्रोफेशन का बताया हुआ है वही पचास लाख से कम अगर है, आ, मतलब पचास लाख से अगर कम है और हम क्या कर दिए उसमें कि कम दिखा दिए, फोर्टी फोर ए डी ए में जितना बोलता है उससे भी अगर कम हम दिखा दिए तो हमको जैसे बिजनेस में हमको टैक्स ऑडिट कराना पड़ता था वैसे इसमें भी कराना पड़ेगा, ठीक है। तो बाकी चीज़ तो आपको पिछले क्लास में बताए थे, ठीक है। देखिए वेबसाइट भी हम अपडेट कर दिए, income tax India dot gov dot in है, ठीक है। फिर पेनाल्टी है, ये आप देख लोगे, ठीक है। चलो तो ये हो गया हम लोग का। अब आपको हम दिखाते हैं क्या, फॉर्म्स दिखाते हैं, ठीक है। फॉर्म्स एक बार दिखाते हैं आपको, three C A, three C B, three C D, ठीक है। तो टैक्स ऑडिट रिपोर्ट आपका क्लियर हो जाएगा। दिख रहा है ना स्क्रीन आपको,
Yes sir.
ठीक है। तो देखो, वैसे आप घर में भी फिर देख सकते हो, ठीक है। तो इसलिए भेज भी दिए हम आपको, ऐसे हम दिखा देते हैं आपको। देखिए कैसा रहता है फॉर्म थ्री, ये है ओरिजिनल, ठीक है। ये इनकम टैक्स वेबसाइट से डाउनलोड किया हुआ है, वो भी कल ही डाउनलोड किया, एकदम लेटेस्ट है ये। फॉर्म नंबर थ्री सी ए कैसा होता है, तो ये ऑडिटर जो सी ए होते हैं वो इशू करते हैं ना, तो फिर ठीक है, तो हम लोग जैसे काम करते थे तो इसी तरह का ये रिपोर्ट होता था, ये सब भरते थे हम लोग, ठीक है। तो देखिए audit report under section forty four A B of the income tax act, देखिए रूल सब बताया हुआ है ये, ठीक है। ऑडिटर यहाँ पे भी लिखा होता है audited under any other law, तो जैसे कंपनी का तो कंपनीज एक्ट में होता ही है ऑडिट, ठीक है। तो, तो इसमें क्या होता है, नाम लिखना होता है किसका ऑडिट किए, परमानेंट अकाउंट नंबर ये था, और हम लोग का फर्म का नाम ये है, हम लोग जो ऑडिट कर रहे हैं, ठीक है, एक्ट ये है, और ये सब ये मतलब किस एक्ट में हुआ, कंपनीज एक्ट में हुआ तो कंपनीज एक्ट ये सब हो गया, ठीक है। फिर आ, फिर क्या है कि ऑडिटेड, तो ये बताते हैं कि ठीक है कि नहीं, ठीक है, कि किसका किसका ऑडिट हम लोग किए हैं, प्रॉफिट लॉस का, बैलेंस शीट का, और कुछ जो भी डॉक्यूमेंट्स वो दिखाए हुए हैं, ठीक है, और हम कॉपी भी दे रहे हैं, ठीक है, ये यहाँ कॉपी हम दे रहे हैं, ठीक है, मतलब जो हम जांचे। फिर इसके साथ हम फॉर्म नंबर थ्री सी डी तो देते ही है हर केस में, ठीक है। और ये हम ऑडिट जो किए हैं, ये स्टेटमेंट ऑफ पर्टिकुलर्स, मतलब ये जो हम फॉर्म दे रहे हैं वो किस किस सेक्शन के लिए दे रहे हैं, ठीक है, सेक्शन फोर्टी फोर ए बी, ठीक है, मतलब सेक्शन फोर्टी फोर ए बी के तहत जो डिटेल्स और चाहिए वो हम फॉर्म नंबर थ्री सी डी जो आपको दिखाएंगे हम, फिर बताते हैं हमारे ओपिनियन में, और क्या है कि सारा इंफॉर्मेशन और ये है वो ठीक ठाक हम लोग को लग रहा है, जहाँ जहाँ हमको गलती मिला वो ये है, ए बी सी में गलती दिखा देंगे, यहाँ साइन कर देंगे, एड्रेस लिख देंगे, नाम लिख देंगे, प्लेस डेट, ठीक है। और यहाँ पे बस आपको ये बताया है कि जो चीज़ एप्लीकेबल नहीं है उसको हटा दीजिए, या आप इसको आ, सारा एक्ट के हिसाब से आपको काम करना है, ये सब लिखा रहता है। ये नोट हम लोग नहीं देते हैं, बस इतना ही तक फॉर्म रहता है, ये हम लोग का जानने के लिए, एक्स्ट्रा जानने के लिए, ठीक है। तो दिस रिपोर्ट इज रिक्वायर्ड ये हो गया, जहाँ पे रिक्वायरमेंट्स है, नेगेटिव में है, क्वालिफिकेशन रीजंस भी देना पड़ेगा, अगर कोई चीज़ हमको गलती लग रहा है तो क्यों हमको गलती लग रहा है, ठीक है। अपना मैम फिर ऑडिटर जो साइन यहाँ करते हैं ना, उनका मेंबरशिप नंबर, मतलब C A I C I institute का जो मेंबरशिप नंबर है, जैसे आप लोग का एडमिशन नंबर रहता है ना, रहता है कि नहीं कॉलेज का,
रहता है सर।
ठीक है।
रहता है सर।
तो वैसे ही जैसे कोई सीए बनते हैं ना, तो उनको एक फॉर्म वो भरना पड़ता है, वो फॉर्म भरते हैं तो उनको क्या मिलता है, मेंबरशिप नंबर, कि अब आप यहाँ इस इंस्टीट्यूट के मेंबर बन गए हो। मतलब क्या हुआ, अब आप अपने नाम के आगे सीए लगा सकते हो और सीए का जो भी जॉब निकलता है आप उसमें अप्लाई कर सकते हो, या अपना आप प्रैक्टिस भी कर सकते हो, है ना, अपना फर्म में प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। चलो, तो ये फॉर्म थ्री सी ए समझ गए। देखो सिंपल है ना, सिर्फ ऐसे ऐसे भरा जाता है कि, और बाकी सारा मेन डिटेल कहाँ होता है, मेन डिटेल इसमें होता है थ्री सी डी में, ठीक है। ये हो गया क्लियर। इसमें बस जो गलती जहाँ मिला वो अगर है कुछ तो वो लिख देते हैं, ठीक है। तो ये हो गया फॉर्म थ्री सी ए क्लियर हो गया सबको, एक ही पेज का फॉर्म होता है, क्लियर है।
Yes sir.
चलिए अब फॉर्म थ्री सी बी देखते हैं। प्रैक्टिकल देखने से क्या होता है, थोड़ा स्ट्रॉन्ग लगता है, हाँ अरे हम देखें प्रैक्टिकल, ठीक है। तो थ्री सी बी इसका रूल देखिए, ये हो गया और ये हो गया किसके लिए, in case of person refer to इतना इतना इतना, ठीक है। तो ये किसमें है, of the income tax act, ठीक है। तो ये मतलब जिसमें ज़रूरी है आपको, इसी मतलब जो इनकम टैक्स के हिसाब से ऑडिट होता है। तो ये हम एग्जामिन कर लिए बैलेंस शीट, देखिए ये स्टार्ट ही हुआ कि हम एग्जामिन कर लिए बैलेंस शीट ऑन इतना इतना, ये फ्रॉम इतना इतना एंडिंग इतना सारा नहीं, तो हम सर्टिफाई करते हैं कि ठीक है। फिर ठीक है कि हेड ऑफिस में मेंटेन्ड है एट जहाँ पे हेड ऑफिस है और ब्रांचेस कहाँ कहाँ हैं, हम लोग रिपोर्ट करते हैं कि ये कुछ गलती पाए हैं हम लोग या ये चीज़ है, तो सब्जेक्ट टू अबव, ठीक है। तो अगर कुछ गलती है तो उसका पहले लिख दिए, फिर सब्जेक्ट टू अबव मतलब ऊपर वाली गलतियों को छोड़ के, सब्जेक्ट टू अबव क्या हो गया, ऊपर वाली गलतियों को छोड़ के, ठीक है। जैसे हम क्या बोलेंगे कि बीकॉम सेमेस्टर सिक्स में सब अच्छे हैं, ठीक है, और ऊपर में किसी का नाम लिखा हुआ है, मान लो एक दो का नाम लेती है, ठीक है, ये मिस्टर ए मिस्टर बी, और लिख दिए subject to above all are good, मतलब इनको छोड़ के बाकी सब क्या है, ठीक है। क्लियर हो गया, क्लियर है,
Yes sir.
ठीक है।
Yes sir.
हाँ, तो ऊपर वाला में तो बताए कि ये गलती है, तो यहाँ सब्जेक्ट टू अबव मतलब ऊपर वाला को छोड़ के, अब जो हम बता रहे हैं कि ऊपर वाला का जो है वो अलग बात है, ठीक है, अलग कर देते हैं, सब्जेक्ट सब्जेक्ट टू जब भी लिखते हैं वो अलग कर रहे हैं, ऊपर वाला अलग हो गया। अब जो हम लिख रहे हैं कि हम सारा इन्फॉर्मेशन मिल लिया और मेरे हिसाब से क्या है कि जितना भी ऑडिट के लिए ज़रूरी है ठीक है, ठीक है, बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन किया गया, हेड ऑफिस में रखा गया, ब्रांचेस में रखा गया, जिस तरह से हम लोग देखे और हमारे हिसाब से जो भी एक्सप्लेनेशन हम लोग को दिया गया उसके हिसाब से क्या है कि बैलेंस शीट आ, सही पिक्चर दिखा रहा है, ट्रू और फेयर व्यू है। उसी तरह प्रॉफिट लॉस अकाउंट का भी ट्रू और फेयर व्यू है, या अगर नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है तो उसमें तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाते हैं, ठीक है, तो सरप्लस डेफिसिट ये सब आता है तो वो सब भी ठीक है, ठीक है, ऊपर वाले को छोड़ के जो यहाँ पे थ्री ए में हम लोग लिखे, ठीक है। उसके बाद फिर यही है कि हम लोग भी पूरा डिटेल कहाँ दे रहे हैं, इसमें थ्री सी डी में जितना भी इंफॉर्मेशन चाहिए होता है सेक्शन फोर्टी फोर ए बी में, तो कहाँ पे दिए हैं, फॉर्म थ्री सी डी में। तो हमारे इन्फॉर्मेशन के हिसाब से थ्री सी डी का भी जो फॉर्म हम दे रहे हैं वो सही है, और सब्जेक्ट टू कि यहाँ पे भी कि थ्री सी डी में भी क्या-क्या जो एक्स्ट्रा चीज़ हमको बताना है वो ये रहा, ठीक है, बस फिर हो गया। फिर वही साइन करता है, ये भी एक ही पेज का होता है बस, ठीक है, एक ही पेज का तो एक ही पेज तो हो गया, ठीक है। अगर ये अगर ज़्यादा ज़्यादा है, रीजंस हम या एक्सेप्शन ज़्यादा दे रहे हैं, तब क्या होगा, तब ज़्यादा लग जाएगा पेज, और क्या, ठीक है। चलो तो ये हो गया। अब हम लोग देखते हैं, क्लियर हो गया फॉर्म थ्री सी बी, ये इनकम टैक्स के तहत ज़रूरी होता है ये फॉर्म अगर इनकम टैक्स में ऑडिट है। और थ्री सी ए क्या था, अगर किसी और एक्ट में या लॉ में ज़रूरी था। क्लियर हो गया ये भी दोनों, three C A three C B,
Yes sir.
ठीक है। अब थ्री सी डी देखते हैं, ठीक है। आपको बस उतना ही करना है जितना हम नोट्स में दिए हैं, लेकिन ये बस हम दिखा रहे हैं आपको एक्स्ट्रा ताकि आप जानो, ठीक है। आपको करना क्या है, जो हम बस ये दिए हैं ये काफ़ी है, इतना बहुत काफ़ी है। और एक दो चार्ट जो हम बनवा दिए थे आपको, ठीक है, जैसे आपको आज भी ये वाला करवाए थे, ठीक है, इससे पहले वाला जो बनवाए थे, ठीक है, तो उसको आप अपने हिसाब से उसको भी आप कर सकते हो, ठीक है। चलो तो थ्री सी डी देखा जाए, थ्री सी डी है यहाँ, ठीक है। अब ये फॉर्म थोड़ा लंबा होता है, ठीक है, इसमें बहुत सारा डिटेल, टैक्स ऑडिट का बहुत डिटेल आता है। तो पहले तो पर्टिकुलर्स लिखते हैं, नाम, address, PAN, status, previous year, assessment year, ये सब हो गया, ठीक है। अब फिर आता है कि अगर फर्म है तो पार्टनर का नाम बताओ, चेंज हुआ है तो बताओ क्या चेंज है, ऐसे मतलब ये सब भरते हैं, तो ये पर्टिकुलर सब है, ठीक है। तो ये सब मिला। मेथड ऑफ अकाउंटिंग क्या था, तो ये था, ठीक है। फिर गिव डिटेल्स ऑफ चेंज, कुछ अगर चेंज हुआ है इसमें, ठीक है, मेथड ऑफ अकाउंटिंग एम्प्लॉयड, ये सब है, ठीक है। फिर क्या-क्या आपको जो रिपोर्टिंग करना है इसके हिसाब से क्या-क्या है, ठीक है, ठीक है। Give details of such adjustments, कुछ एडजस्टमेंट हुआ है क्या, ठीक है, इन सब हिसाब से, ठीक है, मोटा मोटी बस देख लो, ठीक है। मेथड ऑफ वैल्यूएशन क्या था क्लोजिंग स्टॉक का, देखो बहुत सारा डिटेल है। कैपिटल स्टॉक अगर आप कन्वर्ट किए हो, स्टॉक इन ट्रेड उसको बना लियो, मतलब आप उसको इन्वेंट्री मतलब गुड्स में ले आए हो अपना, जैसे कोई बिल्डिंग वाला है तो उसको आप बिल्डिंग ही वाला बिजनेस करते हो तो आप उसको कन्वर्ट करके पहले उसी में बिजनेस कर रहे थे तो वो आपका स्टॉक नहीं था, अब स्टॉक में उसको ले आए, उसको भी बेचने का अब आपको इच्छा है, इसी तरह का कुछ भी, ठीक है। जो कैपिटल स्टॉक को कन्वर्ट कर लियो अगर कैपिटल एसेट को स्टॉक इन ट्रेड में, तो उसके बारे में डिटेल दीजिए, ठीक है। अलग अलग चीज़ आप लोन दिए हो लिए हो, ये सब भी रहता है, ठीक है। देखो तो ये सब अलग अलग बहुत अलग अलग चीज़ का यहाँ पे डिटेल रहता है, ठीक है, तो देखो कि पैसा दिए हो, मिला है, आप जमा किए हो कि नहीं, एम्प्लॉय का जो पैसा काटे बोनस कमीशन वाला, ठीक है, वो आप दिए हो कि नहीं, सब सर रहता है। कंट्रीब्यूशन जो रिसीव किए अलग अलग फंड का, E P F, P P F, provident fund का, वो आप जमा किए कि नहीं, एम्प्लॉय का जो आप काटे जमा किए हो कि नहीं किए हो, ठीक है। तो उसके हिसाब से देखो अलग अलग चीज़ है, ठीक है, देख लो एक बार, बहुत सारा अलग अलग चीज़ रहता है इसमें। ज़्यादा कैश पेमेंट कर दिए हो या अपना जान पहचान वाला को ज़्यादा पेमेंट कर दिए हो तो उसमें इनकम टैक्स के हिसाब से कितना डिसअलाउ हो जाएगा लिखिए। तो ये कौन भरता है, ये तो ऑडिटर भरेंगे ही, वो तो देख के वो तो जान ही रहे हैं कि अच्छा ऐसा ऐसा है, तो इसलिए तो ऑडिट होता है कि सारा चीज़ क्या हो जाए। तो फॉर्म ये सब किस लिए होता है कि सारा चीज़ छन के वापस जो चीज़ चाहिए वो आ जाए। देखो ये इंपॉर्टेंट एक सेक्शन होता है two sixty nine S S, loan आप दिए हो लिए हो ना, तो उसका एक लिमिट होता है। देखो एक्सीडिंग द लिमिट, तो ये चेंज होते रहता है लिमिट, जैसे पहले बीस हज़ार था, अभी हमको लगता है और कम कर दिया होगा, दस हज़ार शायद हो गया होगा, ठीक है। तो two sixty nine S S का है, तो अगर आप कैश में अगर किए हो तो अगर लिमिट से पार अगर कैश का लिए दिए हो तो उसको रिपोर्ट करो, ठीक है। मतलब जितना भी ज़रूरी है इनकम टैक्स के हिसाब से, ठीक है, सबको इंक्लूड कर दिया जाता है ताकि सही सही पता चल सके, ठीक है। तो देखो बहुत सारा है ना, अलग अलग चीज़ है, टर्नओवर, ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, ये सब पिछले ईयर का, अभी ईयर का, ठीक है, उस दोनों का दो, ठीक है। तो देखो फिर लास्ट में वही सीए का साइन होगा, एड्रेस, फॉर्म का नाम, प्लेस, मेंबरशिप नंबर, ये सब होगा, ठीक है। क्लियर हो गया सबको। थ्री सी डी में क्या है, डिटेल्ड इंफॉर्मेशन, तो इसीलिए आप देखे होंगे यहाँ पे हम लिखे हुए हैं, ठीक है। देखो detailed form with field featuring different audit information, clear हो गया
Yes sir.
है ना। तो ये other than income tax law वाला था थ्री सी ए, ये इनकम टैक्स वाला है थ्री सी बी, और थ्री सी डी क्या है कि इसमें तो ये तो किस सब के लिए रहता है, जिसको भी टैक्स ऑडिट जिसका भी हो रहा है उसको ये जमा करना पड़ेगा। तो प्रेजम्पटिव टैक्सेशन कोई ले लेता है तो उसको ये सब फॉर्म वाला या ऑडिट करवाना पड़ेगा?
No sir.
नहीं करना पड़ेगा। वेरी गुड, ठीक है, नहीं करना पड़ेगा। तो यही तो फायदा हो गया ना, आपको ऑडिट नहीं करना पड़ेगा, ऑडिट फीस नहीं देना पड़ेगा, काम रोकना नहीं पड़ेगा ऑडिट करवाने के लिए, जो भी, ठीक है। तो प्रिजम्पटिव टैक्सेशन ये फायदा देता है। फिर भी बिजनेस का अपना मन होता है, ऑडिट करवा लेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, तो वो डिपेंड करता है, ठीक है। चलिए तो ये हो गया। चलिए किन्हीं को कुछ बोलना है या पूछना है? ठीक है, फिर हम लोग यहाँ रुकेंगे, ठीक है। थैंक यू सबको,
Thank you sir.
Thank you sir.
Thank you sir.
सबको थैंक यू। एक बार पढ़ लेना आप लोग, ठीक है, ताकि इजी रहे आप लोग के लिए। ठीक है, चलिए, थैंक यू सबको।